मटन का पिशावगी कवाब या ठिक्या कवाब जो कई वही बनाने जा रहे हैं यह हमारा 300 ग्राम गोश्थ है इसमें हमने आधा निम्बू गार के दिया है थोड़ा सा प्याद लिए है करश किया हुआ महमारी काटा हुआ नहीं पढ़ता है तो अच्छा लगता है इसम चीज में नमक है यह थोड़ा सामने धन्या पत्ति लिया मिर्च लिए अब लिए अब सब्सक्राइब गरम हो चुका है अब मैं इसका टिक्या बनाओंगी टिक्या बना करके सब डालते जाएंगे इसमें तलते जाएंगे बिस्मिल्ला हे रहा है कि तक हम एक एक फ़्पर के डाल रहे हैं अब उसको टल लेंगे तामने कले को देखाएंगे यह हमारा किक्या कवाब तयार हो चुका यह हम इसको सर्विस्टिंग प्लेट में